आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, question में हमसे बोला है compare how an ammeter and voltmeter are connected in a circuit. तो हम इसको फर्स्ट हम एक सर्किट ड्रॉ करते हैं। सपोज मेरे पास एक सर्किट है, इसके अंदर हमारे पास कुछ हम इस पर एलिमेंट्स यूज़ कर रहे हैं। सपोज मेरे पास यहाँ पे एक रेजिस्टेंस होगा, यहाँ पे मेरे पास एक बल्ब होगा और हमारे पास यहाँ पे एक volt meter sorry ammeter use करेंगे। यहाँ पे हमारे पास एक सेल है और यहाँ पे हमारे पास एक की है। पहले हम इस सर्किट को अच्छे तरीके से बनाते हैं। सपोज मेरे पास एक रेजिस्टेंस है, हमारे पास यहाँ पे कोई सोर्स है जिसको मैं ना मेरे पास जिसको मैं बना रहा हूँ बल्ब, तो मेरे पास एक ये बल्ब है और यहाँ पे मैंने एक लगा दिया यहाँ पे एक ammeter और यहाँ पे मेरे पास एक बैटरी है ऑफ टू सेल्स जहाँ पॉजिटिव नेगेटिव और यहाँ पे मेरे पास एक की। अब जैसे ही मैंने इस की को प्रेस किया तो मेरे पास इसके क्रॉस कुछ करंट फ्लो होना स्टार्ट हो गया। तो सपोज मेरे पास जो यहाँ पे करंट फ्लो हो रहा है उसको मैं नाम दे रहा हूँ आई। अब जो I current है वो इसके अकॉर्डिंग मतलब इसमें फ्लो करेगा और वो इस ammeter में फ्लो करेगा जहाँ पे हमें करंट की रीडिंग शो होगी। तो हम पहले बात करते हैं ammeter की। ammeter को हम सीरीज़ में इसलिए लगाते हैं क्योंकि वो हमारे पास सर्किट में जो करंट होता है वो सीरीज़ में हर एक के लिए करंट सेम रहेगा, क्योंकि सीरीज़ में जो करंट होता है वो हर एक एलिमेंट के लिए सेम होता है। तो इसलिए हमारे पास ammeter को हम इसलिए यूज़ करते हैं कि इसमें जो करंट फ्लो कर रहा है वो ammeter में भी उतना फ्लो करे और हमें उसकी रीडिंग शो हो जाए। तो इसलिए हम इसको ammeter को सीरीज़ में लगाते हैं। तो अब हम बात करते हैं voltmeter की। voltmeter को हम हमेशा कैसे लगाते हैं? voltmeter को हम हमेशा किसी भी सर्किट के पैरेलल में लगाते हैं। सपोज मैं इस रेजिस्टेंस के पैरेलल की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे मेरे पास जो रेजिस्टेंस होगा, voltmeter होगा, वो कुछ ऐसे होगा। मैं वो voltmeter इसको इसके पैरेलल में यूज़ करूँगा। तो यहाँ पे मैं voltmeter यूज़ कर रहा हूँ और voltmeter को पैरेलल में इसलिए लगाते हैं क्योंकि हमारे पास किसी भी दो पॉइंट के अक्रॉस जो पोटेंशियल होगा वो सेम होगा इन दो पॉइंट के अक्रॉस। अगर हम यहाँ पे सपोज मैं एक रेजिस्टेंस और लगा रहा हूँ तो जो पोटेंशियल मेरे पास इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस होगा, सपोज इसके अक्रॉस पोटेंशियल मेरे पास वी ए है और इसके अक्रॉस मेरे पास वी बी है, तो वो हमारे पास सेम होगा, मतलब V A is equal to V B. तो यहाँ से हमारे पास एक पॉइंट हमारे पास क्लियर है कि जो करंट होता है, करंट वो हमेशा सेम रहता है in series. Current always remain same in series. First हमारे पास ये है। सेकंड पॉइंट हमारे पास ये होता है जो पोटेंशियल होता है, पोटेंशियल या फिर हम जिसको बोल सकते हैं voltage, voltage will remain same in parallel. So यहाँ से हम, हमारे पास यही पॉइंट आया है, इसलिए हम ammeter को सीरीज़ में लगाते हैं क्योंकि वो करंट को मेजर करता है और voltmeter को हम पैरेलल में लगाते हैं क्योंकि वो उसके अक्रॉस वोल्टेज या पोटेंशियल को मेजर करता है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।